हाईवे पर सफ़र करने वाले लोगों के लिए एक बेहद ज़रूरी खबर है कि अब उन्हें टोल टैक्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको लेकर हाल ही में सरकार ने निर्देश दिया है। इस बात को लेकर खूब चर्चा हो रही है कि सरकार ने कुछ लोगों को टैक्स में छूट दे दिया है, यानी कि अब अगर वो हाईवे पर सफ़र कर रहे हैं तो उन्हें टोल टैक्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उन लोगों को सरकार की तरफ से टोल टैक्स में छूट दी जा रही है। इसको लेकर खूब बवाल हो रहा है कि आखिर सरकार इतना भेदभाव कैसे कर सकती है। सरकार कुछ लोगों को टोल टैक्स में छूट दे रही है, वहीं कुछ लोगों से टैक्स लिया जा रहा है। इस बात को लेकर खूब बवाल हुआ और ये बात सामने आई कि पत्रकारों को भारत में सभी टोल प्लाजा पर टोल टैक्स में छूट मिलेगा, जिसके लिए उन्हें अपने आईडी कार्ड दिखाने की ज़रूरत होगी। इस बात को लेकर बड़ा कंफ्यूजन हुआ, जिस पर पीआईबी ने फैक्ट चेक किया। वीडियो में आपको सारी बातें बताएंगे कि आखिर किन लोगों को टोल प्लाजा में टोल टैक्स में छूट दी जाती है और किन लोगों को सरकार ने ये सुविधा नहीं दी है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। अगर आप हाईवे पर सफ़र करने जा रहे हैं तो आपके लिए बेहद ज़रूरी खबर है कि हाल ही में एक मैसेज खूब वायरल हो रहा था, जिसमें कहा गया था कि कुछ लोगों को सरकार की तरफ से टैक्स में छूट मिलने जा रही है, जिसमें पत्रकारों को लेकर खूब बवाल हुआ कि क्या सरकार पत्रकारों का टोल टैक्स फ्री कर देगी। तो इसको लेकर पीआईबी ने फैक्ट चेक किया, जिसमें पीआईबी ने बताया कि ये निर्देश बिल्कुल ही फर्जी है, ऐसा कोई भी निर्देश सरकार की तरफ से नहीं दिया गया है कि पत्रकारों को टोल टैक्स पर छूट मिलेगा, जिसके लिए उन्हें अपनी आईडी कार्ड दिखाने की ज़रूरत पड़ेगी। ये दावा बिल्कुल ही फर्जी है, भारतीय सरकार ने इसको लेकर कोई भी आदेश नहीं दिया है। पीआईबी ने फैक्ट चेक करके ये साफ तौर पर बता दिया कि ये दावा पूरी तरह से फर्जी है और नॉर्थ इंडिया के द्वारा ऐसा कोई भी आदेश नहीं दिया गया है। इस बारे में बताते हुए पीआईबी ने एक और जानकारी दी, जिसमें पीआईबी ने एक लिंक शेयर किया, जिसमें इस बात की जानकारी दी गई कि भारत में किन लोगों को टोल टैक्स में छूट दी जाती है, जिसमें भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के साथ-साथ लोकसभा और राज्यसभा के अध्यक्ष और सांसद को टोल प्लाजा पर टोल टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ-साथ अगर कोई एम्बुलेंस टोल प्लाजा से होकर गुजरती है या फिर कोई शव वाहन टोल प्लाजा से होकर गुजरती है तो उन लोगों से टोल टैक्स नहीं लिया जाएगा। लेकिन इस लिस्ट में पत्रकारों को शामिल नहीं किया गया है, यानी कि भारत के पत्रकार को अब भी टोल प्लाजा से गुजरते समय टोल टैक्स देना पड़ेगा। उन्हें सरकार ने किसी भी तरह की कोई छूट नहीं दी है। लेकिन सोशल मीडिया के ज़माने में कई बार ऐसा होता है कि गलत खबर वायरल होने लगती है, जिसको लेकर लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं।
इस वजह से पीआईबी ने फैक्ट चेक करके इस बात को साफ कर दिया कि भारत में पत्रकारों को टोल प्लाजा को लेकर कोई भी छूट नहीं दी गई है। इसके साथ साथ अगर आपके पास सोशल मीडिया या फिर आपके व्हाट्सएप अकाउंट पर टोल प्लाजा को लेकर किसी भी तरह की खबर है और अगर आप उस खबर को लेकर थोड़े भी कंफ्यूज हैं तो आप पीआईबी के जरिए फैक्ट चेक करवा सकते हैं। इसके लिए आपको फैक्ट चेक की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा और पी या फिर पीआईबी की WhatsApp number eight seven double nine seven double one two five nine पर मैसेज भी भेज सकते हैं और फैक्ट चेक करवा सकते हैं। इसके साथ साथ email ID P I B fact check at the rate Gmail dot com पर भी जानकारी भेजकर आप फैक्ट चेक करवा सकते हैं। कुल मिलाकर बात यही है कि भारत में पत्रकारों को टोल प्लाजा में किसी भी तरह का टैक्स फ्री नहीं किया गया है। फिलहाल भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के साथ साथ लोकसभा और राज्यसभा के अध्यक्ष और सांसद को टोल प्लाजा पर टोल टैक्स देने की जरूरत नहीं है। इसके साथ साथ एम्बुलेंस और शव वाहनों को भी इसमें शामिल किया गया है। बाकी अगर आपके पास इस तरह की कोई भी खबर आती है तो आप फैक्ट चेक करवा लें। बाकी की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।